ask him या फिर ask her ठीक है उसे पूछो पहली बार ये बोला गया male के लिए him ask her उस से पूछो यानि कि उस female से पूछो इस अल हू इस अल हू अब यहाँ पर हा के उपर जो पेश है it indicates कि हम वो रहे हैं पहली मरतबा आदमी के लिए इस अल हू उस से पूछो यानि कि उस आदमी से पूछो फिर है इस अल है इस अल है उस अरत से पूछो ask her उस अरत से पूछो असलाम आलेकुम इंकराबिक चैनल पर मैं आप सब को खुशामदेद कहता हूँ उमीद करता हूँ आप सब खेरियत से होंगे ट्रिक ठाक होंगे हमारा ये लेसन मुतालिक होगा sentences के इस लेसन में हम कुछ ऐसे sentences सीखेंगे जो हमारी रोज मर्रा की रूटीन में daily life में बहुत ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल होते हैं ये sentences बहुत common हैं आप जैसे जैसे आप इन sentences को सुनते जाएंगे आप देखेंगे कि आप इन में से बहुत से sentences रोज़ाना की बन्याद पर घर में धर से बाहर दोस्तों के साथ आफिस में, कॉलेज में कहीं भी आप लाजमी इस्तेमाल करते हैं इसलिए इस वीडियो को में साथ आपने देखना है आखिर तक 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 आप ये sentences अच्छी तरह से याद करके अपने बोलचाल अरभी में कर सकें इस lesson की बाद में revision के लिए मैं free of course PDF का link description में दे रहा हूँ आप वहां से जाकर इस lesson के notes आप download कर सकते हैं उनकी कोई कीमत नहीं है PDF हमारा बिल्कुल मुफ्त होता है तक आपको बाद में revision करने में आसानी रहे हम शुरू कर लेते हैं lesson हमारा पहला sentence जो होगा वो है wait outside wait outside बाहर इंतजार करो ठीक हैं बाहर इंतजार करो sentence क्या बनेगा इंतजर बिल्खारिज इंतजर बिल्खारिज बाहर इंतजार करो ठीक हैं कोई आप से मिलने आया है किसी दोस्त ने आपको बुलाया है आप घर के अंदर हैं आप कलासरूम में हैं आप कहीं भी हैं और आपने बाहर खड़े शख्स से कहना आए कि यार कुछ देर इंतजार करो मैं अभी आया ठीक है आप क्या बोलेंगे इंतजर बिल्खारिज आप बिल्खारिज आप ना भी बोलें आप सिंपल ये भी कह सकते हैं इंतजर ठीक है इंतजर बिल्खारिज बाहर इंतजार करो तो यह जरा specific हो जाएगा Did you get it? Did you get it? ठीक है, get it का मतलब होता है समझ जाना, समझ देना बात को अच्छी तरह से pick कर लेना इसको आप एक ओओ तरह से भी बोल सकते हैं Did you understand it? Did you understand? क्या आप समझ गए? तो इसकी आप भी क्या बनती है? हल फहिम्त हल फहिम्त क्या आप समझ गए? अब आप गोर करें यह sentence हम कहां बोलते हैं जब आपने से छोटी उमर वाले बच्चे को को बात समझानी हो वहाँ पर आप बोल सकते हैं कोई teacher classroom में कोई topic explain कर रहा है students को तो वो यह sentence लाजमी बोलते हैं आपको समझ आ रही है आपको आसानी से सब बातों की समझ आ रही है तो अब वहाँ पर आप यह sentence बोलेंगे हल फहिम्त क्या आप समझ गए? I have no time I have no time मेरे पास वक्त नहीं है मेरे पास time नहीं है लई से लेदेजल वक्त ठीक है? ले से लेदेजल वक्त मेरे पास time नहीं है मैं free नहीं हूँ मैं मसरूफ हूँ ले से लेदेजल वक्त You must be joking You must be joking या फिर You must be kidding तुम जरूर मजाग कर रहे हो तुम जरूर मजाग कर रहे हो बित्ताकीद अन्त तुमाजिह बित्ताकीद अन्त तुमाजिह तुम जरूर मजाग कर रहे हो अब यहाँ पर हमने बित्ताकीद इसलिए इस्तमाल किया कि हम सेंटेंस में must बोल रहे हैं तो must का मतलब होता है जरूर ठीक है? और अर्बी में जब किसी बात में शिद्दत लानी हो तो आप उसमें यह लफ्स लाजमे इस्तमाल करते हैं ताकीद ठीक है? You must be kidding बित्ताकीद अन्त तुमाजिह तुम जरूर मजाग कर रहे हो Here it is ये रहा ये रहा है दै हुआ ठीक है? ये लीजे जनाब ये रहा He is not at home वो घर पे नहीं है वो घर पे नहीं है लई से फिल बाईत लई से फिल बाईत वो घर पे नहीं है Don't get angry Don't get angry गुसा मत हूँ नाराज मत हूँ गुसा ना करें ला तगवब ला तगवब Don't get angry Consider it done Consider it done समझ लें कि ये हो गया बस समझ लें आप कि ये हो गया समझ लें ये हो गया अब ये आप कहां बोलते हैं जब आप को कोई काम जिम्मे लगाए और आप उसको मुकमल जिम्मदारी के साथ अंजाम देने का इराता रखते हो तो आप अगरे बंदे को यकीन दहानी करवाते हैं कि आप बस ये काम अब मुझ पर छोड़ दें आप समझ लें कि आपको ये काम हो गया ठीक है समझें ये हो गया पहली बार ये बोला गया 'n- बार मेल के लिए उससे पूछो यानि कि उस फीमिल से पूछो इस अल हूँ अब यहाँ पर हा के उपर जो पेश है इस इंडिकेट्स कि हम वो रहे हैं पहली मर्तबा आदमी के लिए इस अलहू उससे पूचो यानिके उस आदमें से पूचो फिर है इस अलहा उस अरत से पूचो ask her उस अरत से पूचो ask him, is अलहू? ask her उस अरत से पूचो एस अलहा No way No way, हो ही नहीं सकता हो ही नहीं सकता, मुम्किन ही नहीं है लें युम्किन ये तो मुम्किन ही नहीं है, हो ही नहीं सकता No way Never mind Never mind, कोई बात नहीं, कोई हर्ज नहीं Labus Labus, कोई हर्ज नहीं, कोई बात नहीं Nothing like that, nothing like that, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, जैसा आप सोच रहे हैं, लई से के जालिक, ऐसा कुछ नहीं है It's done, ये हो गया, खत्म, फिनिश हो गया, तम्मल अम्र, चीक हैं, पहले बार, तम्मल अम्र, दूसरा, तम्मत तन्फीद, तम्मत तन्फीद हो गया, It's done Switch off the light, switch off the light, light बंद कर दें, light बंद कर दें, इतुफाइल मिस्बाह, इतुफाइल मिस्बाह, light को बंद कर दें, मिस्बाह बोलते हैं, light को, lamp को As you wish, as you wish, जैसे तुम चाहो कमा तशा, कमा तशा, जैसे तुम चाहो जैसे आपकी मर्जी What brings you here, what brings you here, यहां कैसे आना हुआ, यहां आप कैसे तश्रीफ लाए, कैफ अते तहुना कैफ अते तहुना, आप यहां कैसे आए Peel the orange, peel the orange, मल्टा चील दो, मल्टा चील दो, कशेरिल बुर्टुकाल, कशेरिल बुर्टुकाल, मल्टे को चील दो I am on the way, I am on the way, मैं रास्ते में हूँ, मैं रास्ते में हूँ, एन फित तरीक, मैं रास्ते में हूँ, I am on the way Looking gorgeous, looking gorgeous, बहुत प्यारे लग रहे हो, बहुत शांदार, दिलकश लग रहे हो, तुरो जमीलन जिद्दन, तुरो जमीलन जिद्दन, बहुत ही प्यारे लग रहे हो Don't tease, don't tease, तंग मत करो, ला तुजःज, तंग मत करो Here I am, मैं आगया, लो, मैं आगया, कद अताइद, here I am, लो, मैं आगया I don't think so, I don't think so, मुझे ऐसा नहीं लगता, मेरा खियाल में ऐसा नहीं है ला अगुन्न के जालिक अगुन्न के मतलब है मेरा खयाल मेरा नहीं खयाल है के जालिक के ऐसा है ठीक है? मुझे ऐसा नहीं लगता ला अगुन्न के जालिक Keep quiet खामोश रहो सकुत इख्तियार करो उसकुत Keep quiet, उसको खामोशी अख्तियार करो Let him in, let him in, उसे अंदर आने दो उसे अंदर आने दो, दाःहू यद्खुल दाःहू यद्खुल, दाः का मतलब होता है इजाज़त देना, कि उसको इजाज़त दे दो ठीक है, दाःहू उसको इजाज़त दे दो यद्खुल अंदर आने की, दाःहू यद्खुल उसे अंदर आने दो उसे अंदर आने की इजाज़त दे दो Let it be, let it be, जाने दो, बस अब रहने दो अब कोई फाइदा नहीं, खली सबील, खली सबील, जाने दो, रहने दो Are you ready? Are you ready? क्या तुम तेयार हो? हल आंत मुस्ताइद? क्या तुम तेयार हो? How dare you say that, how dare you say that तुम्हारी ये कहने की हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये कहने की कैफ जरॉत अला अन तकूल कजा ठीक है कैफ जरॉत तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई तकूल कजा ये कहने की तुम्हारी ये कहने की जरॉत कैसे हुई तिंक अगेन फिर सोचो फिर से सोच लो थुम्म तफक्र फिर से सोच लो थिंक अगेन लॉंग टाइम नोसी बहुत वक्त हो गया मिले नहीं बात नहीं हुई लॉंग टाइम नोसी मैलकीन मुंदु जमन ठीक है मैलकीन मुंदु जमन जमन यहाँ पर जमाने को इतबार दिया गया है कि एक जमाना गुजरा एक टाइम गुजरा एक अर्सा हो गया आप से कोई मुलकात ही नहीं हुई मैलकीन मुंदु जमन Are you kidding me? Are you kidding me? मजा कर रहे हो? तुम मजा कर रहे हो? हल तुम आजिह? हल तुम आजिह? What's wrong with you? What's wrong with you? क्या हो गया है तुम्हें? तुम्हें हुआ क्या है? मसला क्या है तुम्हारे साथ? मसला क्या है तुम्हें हुआ क्या है Look who is asking Look who is asking देखो पूछ भी कौन रहा है देखो यार पूछ भी कौन रहा है ठीक है ये हम taunt करने के लिए इस्तेमाल करते हैं उंदुर मैं यसल उंदुर मैं यसल देखो यार पूछ भी कौन रहा है I don't have anything I don't have anything मेरे पास कुछ भी नहीं है लेसे अंदी शई मेरे पास कुछ नहीं है Don't make noise Don't make noise शूर मत करो शूर मत करो ला तविजू ला तविजू शूर मत करो Move away Move away, दूर हटो, हट जाओ इब्दाईद, ठीक है Move away, दूर हटो, साइड पे हो जाओ इब्दाईद I love it I love it, मुझे ये बहुत पसंद है मुझे ये बहुत पसंद है ओहिब भुःदा जिद्दन ओहिब भुःदा जिद्दन मुझे ये बहुत पसंद है You did it right You did it right तुमने बिल्कुल सही किया ठीक है? ये आप बोलते हैं किसी को उसके काम पर तारीफ देने के लिए कि यार तुमने ये काम बहुत अच्छा गिया बिल्कुल ठीक किया असवबत असवबत है तुमने बिल्कुल ठीक किया तो दोस्तो हमरा ये लेसन इस सेंटेंस पर खतम हो रहा है इस लेसन में हमने तकिरिभन 40 के करीब सेंटेंस देखे हैं और अगर आपने ये लेसन मेरे साथ आखर तक देखा है तो आपने नोट किया होगा कि आप इन में से बहुत से सेंटेंस आप अपनी रोजमरा की रूटीन में इस्तेमाल लाजमे करते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर दें, शेयर कर दें, कॉमेंट्स लाजमी करें और हमारा ये चैनल अपने दोस्तों में साथ लाजमी शेयर करें और खुद भी सबस्क्राइब कर दीजे मिलते हैं आप से अगली वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्यार रखिएगा, अलाँ आफिज